नमस्कार बच्चों, आप सभी को नारायणा लाइव क्लासेस में स्वागत है। कैसे बेटा, सभी अच्छी तरह से घर पर है ना? हाँ, वेरी गुड। आज का हमारा अमेजिंग असाइनमेंट क्या है देखेंगे। कैसा पुरस्कार क्या है, विषय का नाम क्या है, पाठ का नाम कैसा पुरस्कार। पढ़े हैं ना, याद है? हाँ, याद रख लीजिए। यहाँ पर इस पाठ से संबंधित एक छोटा सा अभ्यास यहाँ दिया हुआ है, करेंगे क्या? चलो मेरे साथ आ जाइए। पाठ में आए नए शब्दों को उनके अर्थ से मिलाओ। क्या करना है, ये जो बाएं तरफ है उसे उससे संबंधित अर्थ को हम दाएं तरफ को जोड़ना है। ठीक है बेटा। यह देखिए, अध्यापक, सेनानी, विरुद्ध, श्रद्धा, प्रभावशाली, कचोटना, स्वाभिमान, इस तरफ है। और दाएं तरफ में क्या है, सैनिक, खिलाफ, शिक्षक, अखरना, आदर, आत्मसम्मान, असर डालने वाला। ठीक है, अब हम इस तरफ के जो शब्दों को उसके ठीक अर्थ के साथ जोड़ना। देखिए, अध्यापक, अध्यापक, हाँ कोई पीछे से बोल रहे क्या है, देखिए शिक्षक, अध्यापक और शिक्षक दोनों समान अर्थ वाले शब्द है। तो हम क्या करना है, अध्यापक को शिक्षक के साथ जोड़ना है। शाबाश, ठीक है बेटा। और नेक्स्ट सेनानी, सेनानी, हम सेना में जाएंगे, हम भारत की रक्षा करेंगे। हाँ, एक एक सेना को क्या कहते हैं, सैनिक कहते हैं, है ना। तो देखिए सेनानी या सैनिक दोनों भी समान अर्थ वाले शब्द है। ठीक है। विरुद्ध, विरुद्ध यानी इसके समान नहीं है, उसके खिलाफ। हाँ, क्या है, खिलाफ। ढूंढिए, हाँ यहीं पर है खिलाफ। विरुद्ध का अर्थ है खिलाफ। शाबाश, अच्छी तरह से पढ़ रहे बेटा। श्रद्धा, श्रद्धा का मतलब क्या है, हम भगवान को श्रद्धा से पूजते हैं। कैसे? श्रद्धा से, यानी उसी का अर्थ आता है आदर, यानी हम रिस्पेक्ट देना। श्रद्धा, श्रद्धा का अर्थ है आदर। ओके बेटा। प्रभावशाली, प्रभावशाली यानी हम किसी चीज़ को देखे या कोई फिल्म को देखे उसका असर हम पर पड़ता है। क्या पड़ता है? उसका असर पड़ता है, उसका प्रभाव हम पर पड़ता है। अंडरस्टूड? तो प्रभावशाली चीज़ें यानी असर डालने वाला। क्या बेटा? असर डालने वाला। असर का मतलब प्रभाव है, प्रभावशाली, असर डालने वाला। ओके, हाँ। कचोटना, कचोटना, ये कुछ समझ में नहीं आ रहा, तो हम इस समय में क्या करना है, हम आगे जाना है। सिंपल जो आसान है उसको कंप्लीट किए तो हमें अंत में मिलेगा जो उत्तर आसान से कर सकते हैं। ये एक हिंट है बेटा। देखिए, स्वाभिमान क्या है? स्वाभिमान यानी हमारे प्रति स्व अभिमान, उसको कहते हैं सेल्फ रिस्पेक्ट। हाँ, क्या है? आत्मसम्मान। क्या है बेटा? आत्मसम्मान, यानी स्वाभिमान का समान अर्थ है आत्मसम्मान। अब देखिए, स्वाभिमान रहना लेकिन अखड़ना नहीं। हाँ, समझ में आया? यानी कचोटना, कचोटने का मतलब है थोड़ा दुखी होना, अखरना। अब इस तरह से हम कुछ कठिन शब्दों को भी अच्छी तरह से सही अर्थ से हम जोड़ सकते हैं। ठीक है बेटा। अब यहाँ से और अन्य शब्दों का अर्थ भी हम कर सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।